नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Stock4Retail पर stock market से जुड़ी एक नई जानकारी के साथ। तो आज है penny stocks वाले सीरीज या कैटेगरी की वीडियो और यहाँ पे हम बात करेंगे दो penny stocks के बारे में। तो penny stocks का मतलब होता है कि भाई जिनका दाम $1 या उससे कम हो। तो हमारे इंडियन stock market के कॉन्टेक्स्ट में हम इसे 70 रुपये या उससे कम की प्राइस पर मानते हैं, लेकिन यहाँ पर हम बात करेंगे 30 रुपए के आसपास वाले दो स्टॉक्स के बारे में। ठीक है, तो वीडियो अगर आप पूरा देखते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि भाई इन दोनों स्टॉक्स में क्या करना है। तो हम दोस्तों बात करने वाले हैं लेमन ट्री होटल्स और Ujjivan small finance bank stock के बारे में। इन दोनों स्टॉक के बारे में डिटेल में जानेंगे और वीडियो के अंत में आपको मालूम चलेगा कि भाई इन स्टॉक्स में हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं, हमें लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं, क्या कोरोना के बाद इन दोनों स्टॉक्स में से कोई ऐसा स्टॉक है जो कि हमें एक अच्छा खासा मल्टीबैगर रिटर्न्स भी दे सकता है या नहीं। ठीक है, तो वीडियो पूरा जरूर देखिएगा। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे लेमन ट्री का फंडामेंटल देखने से पहले हम समझ लेते हैं कि भाई लेमन ट्री है क्या, लेमन ट्री का बिजनेस सेगमेंट क्या है और ये करते क्या। तो आप देख सकते हैं रिसेंटली इन्होंने ओपन किया लेजी लगून बागा। तो बागा ये गोवा में है हमारे, बागा लेमन ट्री रिसोर्ट जो है इन्होंने यहाँ पर ओपन किया, 4000 से इनकी बुकिंग है। तो आप समझ गए होंगे कि भाई होटल चेन है ये, India's largest hotel chain in mid priced hotel sector. ठीक है, तो मिड प्राइस का मतलब ये प्राइस आप समझ सकते हैं। तो इंडिया का लार्जेस्ट होटल चेन है इनके पास, तो आप समझ सकते हैं कि कुछ ना कुछ लार्जेस्ट कीवर्ड यहाँ पे लगा हुआ है। ठीक है, अब इस बात को आप ध्यान रखिएगा जब इसके फंडामेंटल्स हम डिस्कस कर रहे होंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए देख लेते हैं फंडामेंटल्स इसके। तो यहाँ से थोड़ी बातें हमें समझ में आएंगी। 2226 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, करंटली 28 रुपए के आसपास मिल रहा है ये। बुक वैल्यू यहाँ पे देखिए केवल 10 रुपए की बुक वैल्यू है। रिटर्न ऑन इक्विटी देखिए बहुत ही कम है, रिटर्न ऑन इक्विटी केवल 0.28% का है। एवरेज रिटर्न ऑन इक्विटी पिछले 5 सालों का 1% का है। डिविडेंड नहीं पे कर रहे हैं ये। ठीक है, आप यहाँ तक बातें समझ रहे हैं राइट। प्रॉफिटेबल है कि या नहीं, तो ऑब्वियसली ये प्रॉफिटेबल नहीं है क्योंकि कोरोना काल में बहुत ही कम होटल्स की बुकिंग देखने को मिल रही है। बहुत लंबे समय तक यहाँ पे लॉकडाउन था जिसकी वजह से होटल्स की बुकिंग बिल्कुल नहीं हो रही थी। अब जो हो रही है बहुत ही कम हो रही है और इसकी वजह से यहाँ पे देखें तो ऑब्वियसली ये बिजनेस प्रॉफिटेबल नहीं है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड हालांकि यहाँ पे 6% के आसपास रहा है। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पे बात आ जाती है डेप्ट की। डेप्ट देखिए 2000 करोड़ का हो चुका है और एसेट्स इनके पास केवल 300 करोड़ का है, यानी कि आज के दिन अगर इनको डेप्ट पे करना हुआ तो एसेट्स का इस्तेमाल करके भी ये डेप्ट पे नहीं कर पाएंगे। ठीक है, हालांकि पेट्रोस्की स्कोर यहाँ पे देखिए तो एक लॉन्ग टर्म के लिए पेट्रोस्की स्कोर फिट बैठता है। बाकी जो यहाँ पे फंडामेंटल पैरामीटर्स हैं उसको देखते हुए यहाँ पे ये नहीं लग रहा है कि भाई इसमें ताकत है, फंडामेंटली स्ट्रांग ये है स्टॉक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के पर्पज से। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो थोड़ी सी बातें आपको यहाँ पे क्लियर हो जाएंगी। आप देखिए यहाँ पे प्रमोटर के पास 31% के आसपास है और म्यूचुअल फंड्स के पास 16% के आसपास है, FIH के यहाँ पे 18% के आसपास है, पब्लिक के पास 34% के आसपास है। लेकिन यहाँ पे जो प्रमोटर की शेयर होल्डिंग है वो प्लेज हो रखी है। ठीक है, तो अगर आप हमारी वीडियोस देखते होंगे तो आप ये क्लियरली समझ सकते हैं कि इस स्टॉक में आपको क्या करना है। ठीक है दोस्तों, हालांकि म्यूचुअल फंड्स यहाँ पे 16% के आसपास बने हुए हैं, FIH का यहाँ पे देखिए 18.5% के आसपास देखने को मिल रही है आपको। अब दोस्तों अगर कोई पूछता है कि इस स्टॉक में आपको क्या इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं, तो यहाँ पर अगर मुझे इन्वेस्टमेंट करना हो तो अभी करंटली तो मैंने इसमें इन्वेस्टमेंट पर्सनली नहीं कर रखा है, लेकिन अगर मुझे करना है तो मैं इसे एज अ penny stock की तरह ट्रीट करूँगा, इसमें 1.5-2% से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करूँगा और यहाँ पर मैं SIP में इन्वेस्टमेंट करूँगा। और ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आप देख रहे हैं क्लियरली, आप देख रहे हैं कि भाई आने वाले समय में कोरोना काल के बाद ऑब्वियसली यहाँ पे आपको बुकिंग्स देखने को मिलेगी, इसके बिजनेस में ग्रोथ देखने को मिलेगी और इसका जो ओवरऑल सेल्स है उसमें ग्रोथ देखने को मिलेगी। ठीक है, तो क्लियरली आप यहाँ पे समझ सकते हैं कि भाई स्टॉक में क्या करना है। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं अगले स्टॉक के बारे में। तो हमारा जो अगला स्टॉक है वो है उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक का, और यहाँ पे हम बात करेंगे, डिटेल में जानेंगे कि भाई ये जो बैंक है आपको क्या आने वाले समय में एक अच्छा खासा मल्टीबैगर रिटर्न्स दे सकता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं Ujjivan is rank third in India's best companies to work for 2020। ठीक है, यहाँ पे एक मैसेज दे रहे हैं कि भाई बेस्ट कंपनी टू वर्क है, लेकिन हमें इससे मतलब नहीं है, हमें यह है कि भाई बेस्ट कंपनी फॉर इन्वेस्टमेंट हो सकता है या नहीं। तो इसको जानने के लिए हम वीडियो आगे देखते हैं। ठीक है, चलिए इसके हम फंडामेंटल समझ लेते हैं। तो इसके फंडामेंटल समझने के लिए हम फंडामेंटल्स वाले पेज पे जाते हैं। अब देखिए मार्केट कैपिटलाइजेशन 5000 करोड़ का है और करंट प्राइस इसका 33 रुपये के आसपास मिल रहा है। बुक वैल्यू यहाँ पे 18 के आसपास है। डिविडेंड नहीं पे कर रही है कंपनी। और यहाँ पे डेप्ट देखें तो 14,000 करोड़ का है, केवल 1600 करोड़ रुपए के आसपास एसेट्स इनके पास हैं। पेट्रोस्की स्कोर यहाँ पे 5 का है। ठीक है, और यहाँ पे हम थोड़ा सा चलते हैं उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस की ओवरऑल रिपोर्ट्स पर और देखने की कोशिश करते हैं इनकी ओवरऑल बैलेंस शीट। तो आप देखिए 18,000 करोड़ रुपए के आसपास बैलेंस शीट का साइज है और जहां तक रही टोटल डिपॉजिट्स की बात तो 10,000 करोड़ रुपए के आसपास इनके बैंक्स में डिपॉजिट्स हैं। रिटेल डिपॉजिट्स देखिए 4,000 करोड़ रुपए के आसपास है। इनकम यहाँ पे देखिए 3,000 करोड़ रुपए के आसपास है। ग्रॉस NPA 1% के आसपास यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। नेट इंटरेस्ट इनकम देखिए 1634 करोड़ का, तो इंटरेस्ट जो इनकम आ रही है इनको वो भी यहाँ पे आपको पॉजिटिव देखने को मिल रही है, ठीक है। यहाँ पे नेट NPA देखिए तो आप देख सकते हैं 0.2% के आसपास है और नेट इंटरेस्ट मार्जिन यहाँ पे देखिए 10.8% के आसपास। तो आप समझ रहे होंगे कि भाई फाइनेंस सेक्टर की जो स्टॉक्स होती है और बैंकिंग के जो स्टॉक्स होते हैं उनकी जो फंडामेंटल एनालिसिस हम करते हैं तो कुछ पैरामीटर्स ऐसे होते हैं जिनको कि हमें देखना होता है। जैसे कि आप यहाँ पे कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो देख सकते हैं 28.8% है, ठीक है। इसी तरह हमें कैसा रेशियो देखना होता है, तो आप यहाँ पे क्लियरली समझ सकते हैं कि भाई इसमें आपको एक पॉजिटिव मूवमेंट दिखाई दे रही है, पॉजिटिव यहाँ पे कुछ हिंट्स दिखाई दे रहे हैं कि आने वाले समय में आपको एक रिटर्न्स दे सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इसका जो ट्रेडिंग होता है आप देखिए 33 रुपए के आसपास है, वॉल्यूम बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे अगर हम डिलीवरीज देखने की कोशिश करें कि भाई डिलीवरीज कैसे हो रही है इस स्टॉक की, तो करीब 50% के आसपास यहाँ पे डिलीवरेबल्स देखने को मिल रहे हैं। तो ओवरऑल देखा जाए तो ये शेयर्स में इंटरेस्ट है लोगों का और ये शेयर काफ़ी लोग बाई करके अपने पोर्टफोलियो, अपने डीमैट अकाउंट में रख रहे हैं, अपने डीपी में रख रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न समझ लेते हैं तो प्रोमोटर के पास यहाँ पे 83% के आसपास है, बाकी जितने भी बचे हैं म्यूचुअल फंड्स और FIIs के और पब्लिक के पास है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए पब्लिक के पास केवल 7% है, ठीक। सबसे अच्छी बात है कि प्रमोटर शेयर होल्डिंग की यहाँ पे प्लेजिंग देखने को नहीं मिल रही और म्यूचुअल फंड्स ने यहाँ पे थोड़ी सी अपनी होल्डिंग कम की है, FIIs ने यहाँ पे देखे थोड़ी सी बाइंग करी है, ठीक है। तो ओवरऑल देखें तो ये दोनों स्टॉक्स जो हमने यहाँ पे डिस्कस किए इस वीडियो में, एक ये तो नहीं कह सकते कि बहुत बेहतरीन स्टॉक्स हैं, multibagger रिटर्न्स देंगे, लेकिन आने वाले समय में आपको multibagger रिटर्न्स दे सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है कि ये आपको रिटर्न्स अच्छा दे सकते हैं, बट इनके फंडामेंटल्स उतने अच्छे नहीं है जितने अच्छे होने चाहिए। तो यहाँ पे 100% 100 आउट ऑफ 100 नहीं मिल रहे हैं इनको, पोर्टफोलियो में नहीं है हमारे, हम पोर्टफोलियो में अभी नहीं रखेंगे इनको, मॉनिटर करते रहेंगे और देखेंगे कि क्या इनमें बाइंग कर सकते हैं। इनके 1 2 3 क्वार्टर हम आगे परफॉर्मेंस जरूर देखेंगे। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी और इसमें दी गई जानकारी आपके काम की होगी। वीडियो को लाइक करिए, कोई भी सवाल है तो कमेंट जरूर करिए और वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर करिए।